नए कप्तान के बाद अब Announce हुआ Pakistan का नया Squad. जी हां, babar azam ने कप्तानी वर्ल्ड कप के बाद छोड़ दी थी और pcb ने नए कप्तान की अनाउंसमेंट भी वहां पे कर दी थी, जहां पे शाहीन शाह अफरीदी बने थे नई कप्तान टी ट्वेंटी I के और वहां पे टेस्ट के नए कप्तान बने थे shan masood. और अब कप्तान के अनाउंसमेंट तो हो चुकी थी, लेकिन अब नई अनाउंसमेंट वहां पे pcb की तरफ से हुई है, जहां पे जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन टेस्ट मैच की सीरीज होने वाली है pakistan vs australia की, उसकी टेस्ट टीम यहां पे Announce हो चुकी है। ब्रेकिंग न्यूज आपके लिए ले आए हैं और नजरें डालते हैं फटाफट बिना किसी देरी के एक बार Pakistan के इस नए Squad पर। सबसे पहले आते हैं shan masood जो कि कप्तान है, फिर आते हैं आमिर जमाल, अब्दुल्ला शफीक, अबरार अहमद, babar azam, फ़हीम अशरफ, हसन अली, इमाम उल हक, खुर्रम शहजाद, मीर हमजा, मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद वसीम जूनियर, नोमान अली, साइम आयूब, सलमान अली आगा, सरफराज अहमद, सऊद शकील, शाहीन शाह अफरीदी। जी हाँ, ये थी Pakistan का नया Squad जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट सीरीज में खेलने वाला है। और अब देखने वाली बात रहेगी Pakistan की टीम में इस नए कप्तान के साथ और क्या-क्या परफॉर्मेंस में चेंज आता है, क्या परफॉर्मेंस इंप्रूव हुआ है, और देखने वाली बात रहेगी कि Pakistan अब कैसे खेलती है। और कमाल की बात तो यह है कि babar azam जिन्होंने वर्ल्ड कप के बाद कप्तानी छोड़ दी थी, वो अभी भी इस Squad में मौजूद है। हालांकि उन्होंने कप्तानी छोड़ने के बाद भी कहा था कि मैं कंट्रीब्यूट टीम में करूंगा अपने बैट से, इंडिविजुअल परफॉर्मेंस से, कुछ मैं छोड़ रहा हूं तो वो है कप्तानी। अब देखने वाली बात रहेगी कि Pakistan इस नए कप्तान के साथ, नए Squad के साथ कैसा प्रदर्शन दिखाती है। हालांकि कुछ प्लेयर यहां पे बहुत अच्छे भी हैं जिन्होंने वर्ल्ड कप में बहुत इंप्रेस करा है, चाहे आप रिजवान की बात कर लीजिए या सऊद शकील की या शाहीन शाह अफरीदी की, तीनों ही खिलाड़ी इस Squad में मौजूद भी है। लेकिन इस Squad में इमाम उल हक भी है जिन्होंने कुछ खासा प्रदर्शन वर्ल्ड कप में नहीं दिखाया था, लेकिन चेंजेस यहां पे हुए हैं, कप्तान में भी चेंजेस है, लेकिन ये चेंजेस असर क्या डालती है Pakistan की परफॉर्मेंस पर देखने वाली बात रहेगी। बाकी आप अपना ओपिनियन बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए Toofan Sports। Like share subscribe Toofan Sports.